नमस्कार दोस्तों, लेजेंड और सबके फेवरेट इंडियन क्रिकेटर युवराद सिंग की लाइफ पर एक फिल्म बनने वाली है, जी हाँ, युवराद सिंग यानि यूवी पर बायोपिक बनने वाली है, और यूवी की बायोपिक को भूशन कुमार और रवी भगचंद क प्रोड्यूस करेंगे, फिल्म क्रिकेट तरन आदर्श ने पोस्ट शेर कर इस बात की जानकारी भी है, इस अनौंस्मेंट के बाद यूवराद सिंग ने भी प्रतिक्रिया दी है, मेडिया ब्रीफिंग के दौरान यूवी ने कहा कि उन्हें उमीद है कि उनकी बायोपिक लाखों लोगों को अपनी चनौतियों से पार पाने के लिए प्रिरित करेंगे, आपको बता दें तरन आदर्श ने यूवी की बायोपिक के अनौंस्मेंट करते हुए पोस्ट में लिखा कि बायोपिक और क्रिकेटर यूवराज सिंग अनौंस्ट भूशन कुमार, रवी भगचंद का to produce. In a groundbreaking announcement, producers भूशन कुमार और रवी भगचंद का will bring cricket legend यूवराज सिंग's extraordinary life to the big screen. The biopic, not titled yet, यानि की अभी तक कोई भी टाइटल उसका सुनिश्चित नहीं किया गया है, will be a grand celebration of his unparalleled journey and contribution to cricket, capturing the essence of his legendary career and his courageous off-field battles. More details soon. अब अपनी बायोपिक को लेकर भी यूवराज सिंग ने क्या कहा, आईए जानते हैं. मैं बहुत सम्मानित महसूस कर रहा हूँ, मेरी कहानी दुनिया भर में लाखों प्रिसंशकों को दिखाई जाएगी, cricket मेरे लिए सबसे बड़ा और सभी उतार चड़ावों के दौरान ताकत का स्त्रोत रहा है. मुझे उमीद है कि ये फिल्म दूसरों को अपनी चुनौतियों से उबरने और अटूट जुनून के साथ अपने सपनों को पूरा करने के लिए प्रेरित करीगी. यूवराज सिंग जिनने सब यूवी के नाम से भी जानते हैं, आईए उनका cricket का इतिहास जानते हैं. यूवराज सिंग भारत क्रिकेट के सबसे महान खिलाड़ी में से एक हैं, उन्होंने 17 साल तक इंटरनाशनल क्रिकेट खेला हैं, इस दुरान उनने 40 टेस्ट मैचों में 33.93 की आउसत से 1,900 रन बनाएं, 304 वंडे मैचों में 36.56 की आउसत से 8,701 रन बनाएं, और 58 T20 मैचो इस दुरान उनके बल्ले से 71 अर्द शतक और 17 शतक निकले हैं, इसके लावा उनके नाम 14 इंटरनाशनल विकेट भी दर्ज हैं, यूवी ने 2007 में T20 वर्ल्ड कप में और 2011 के वंडे वर्ल्ड कप में भारतिये टीम को ट्रॉफी दिलाने में एहम भूमी कने बाई और इंगल खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे क्ले के लिए धन्यवाद